हेलो बच्चों, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे multiplication of algebraic expression कि ALGEBRAIC EXPRESSIONS को आपस में मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। तो ALGEBRAIC EXPRESSIONS की Addition और subtraction के ऊपर भी मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, तो अगर आपने वो नहीं देखी तो आपको मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं कि ALGEBRAIC EXPRESSIONS को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। सबसे पहले आप जानते हो जैसे four into three constant terms को तो आपको मल्टीप्लाई करना आता है, कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, फोर थ्री आर ट्वेल्व। अगर आपको वेरिएबल साथ में दिए हो, आप जानते हो ALGEBRAIC EXPRESSIONS में क्या होता है, कांस्टेंट टर्म्स के साथ कुछ वेरिएबल्स होते हैं, तो वेरिएबल्स को आप कैसे मल्टीप्लाई करोगे, तो उसके लिए जैसे आपको x को मल्टीप्लाई करना है x के साथ, तो क्या करोगे, यहाँ पे कितनी बार x आया है, टू टाइम x, तो ये हमारा आ जाएगा x raise to power two. ये टू कैसे आया, यहाँ पे देखो इस x की जो पावर है वो वन है, यहाँ पे इस x की पावर भी क्या है, वन है। तो जब बेस हमारा सेम हो तो पावर जो होती है वो क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। कभी भी आपको वेरिएबल्स को मल्टीप्लाई करना है तो आपने क्या करना है, जो सेम वेरिएबल होंगे, जैसे अगर यहाँ x है तो x जो है x variable के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो उनकी पावर जो होगी वो क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे आपको एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करना है एक्स क्यूब के साथ, यहाँ x की पावर जो है वो टू है, x की पावर थ्री है, तो इसको मल्टीप्लाई करना है, तो इनको मल्टीप्लाई करके आपका रिजल्ट क्या आएगा, that is x। यहाँ पे ये टू टाइम है, ये थ्री टाइम है, तो इन दोनों पावर को आपस में क्या कर दो, ऐड कर दो, तो वो कितना आ जाएगा, थ्री प्लस टू फाइव। तो इसका रिजल्ट ये आएगा। अगर आपको इसको एक्सपैंड करके देखना है तो देखो यहाँ x की पावर टू है, that mean ये x कितनी बार आएगा, टू टाइम आएगा, और यहाँ x की पावर थ्री है, that mean इस x को हम कितनी बार लिखेंगे, थ्री टाइम लिखेंगे। तो अब one two three four five, five time ये x आ गया, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, x की पावर फाइव। या आप ऑलरेडी जानते हो जहाँ पे आपको स्क्वायर रूट क्यूब रूट करवाया था कि जब आपको सेम टर्म ऐसे दी हुई हो, जैसे टू इंटू टू, इसको आप टू की पावर टू लिख सकते हो, two into two into two, three time दिया हो तो टू की पावर थ्री मीन टू को आपको कितनी बार मल्टीप्लाई करना है, थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना है। वही चीज़ हमने यहाँ पे की है, यहाँ पे आपका एक्स टू टाइम था, टू टाइम लिख लिया, यहाँ एक्स थ्री टाइम था तो उसको थ्री टाइम लिख लिया, तो ये कितने टाइम आ गया, one two three four five, five time x लिखा है, तो इसको हम एक्स की पावर फाइव लिख सकते हैं। तो आपको इतना multiplication को खोल के लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको जस्ट क्या करना है, पावर जो है वो ऐड कर देनी है, तो आपका तब भी रिजल्ट यही आएगा। ओके, अब ये तो आ गया जब सेम वेरिएबल है उसकी बात। अगर आपको डिफरेंट वेरिएबल दिए हुए हो, जैसे एक वेरिएबल आपको दिया है x and second one is वाई, इन दोनों को आपस में कैसे मल्टीप्लाई करोगे? यहाँ पर आपको जस्ट क्या x मल्टीप्लाई y आपका बन जाएगा एक्स वाई। यहाँ पर आपकी कोई पावर ऐड नहीं होगी, कुछ भी नहीं करना है, जस्ट इनको एक साथ x इंटू वाई आपका क्या आ जाएगा एक्स वाई, ठीक है। अगर यहाँ पे x इंटू एक्स वाई दिया होता तब आपने इसको कैसे मल्टीप्लाई करना था? इस केस में ये x जो है वो इस x के साथ मल्टीप्लाई हो जाना था, ठीक है, x into x into y, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, यहाँ पे x इसकी प्लेस पे ये x लिख दिया, ये x यहाँ आ गया एंड y यहाँ आ गया, तो x यहाँ पे टू टाइम है तो ये आ गया x टू वाई। तो इस टर्म को मल्टीप्लाई करके आपका रिजल्ट ये आएगा, ठीक है। तो इसको आपको अगर एक्सपेंड ऐसे खोल के नहीं लिखना, आप जस्ट सिंपल भी कैसे लिख सकते हो, जैसे x into x square y दिया हुआ है, तो यहाँ पे x को x के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पावर वन है, यहाँ टू है, तो two plus one that is three, तो x की पावर थ्री और y की पावर यहाँ वन है और कोई y तो है ही नहीं है, तो y जस्ट y रह जाएगा। तो आपको ये समझ आ गया कि वेरिएबल जो है वो आपस में मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। अब हम चलते हैं हमारे मेन टॉपिक के ऊपर। अब हम देखेंगे एक monomial को दूसरे monomial के साथ मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। तो monomial आप जानते हो कौन से होते हैं, जिनमें वन टर्म होती है, वो एक्सप्रेशन जो वन टर्म की हेल्प से बनाओ। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे फोर एक्स स्क्वायर, आपको इसको मल्टीप्लाई करना है थ्री एक्स वाई के साथ, तो कैसे करोगे? कोफिशिएंट को कोफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई करना है, हमेशा कोफिशिएंट को कोफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो आप इन दोनों को एक साथ एक ब्रैकेट में रख लो, रख लिया। अब इसके साथ है x और ये x, मैंने आपको बताया हमेशा सेम वेरिएबल आपस में मल्टीप्लाई होंगे। तो यहाँ x स्क्वायर है, यहाँ लिख लो x स्क्वायर और यहाँ पे x की पावर वन है इंटू x की पावर वन लिख लिया। और हमारी थर्ड चीज यहाँ पे y दी हुई है तो इंटू वाई, ठीक है। अब आपके पास ब्रैकेट्स बन गई है, अब आपको ब्रैकेट ओपन करनी है, तो कर लो मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करके, तो four into three that is twelve, और x की पावर यहाँ टू है, यहाँ वन है, दोनों को ऐड कर दो, तो टू प्लस वन थ्री, तो x raise to power three and y की पावर वन नहीं है तो दिस। तो ये जो है ये आपका इसको मल्टीप्लाई करके रिजल्ट आ गया। एक और एग्जाम्पल लेके देखते हैं अब हम, जैसे आपको एग्जाम्पल दी हुई है five x y into three x y z, यहाँ हम y का स्क्वायर ले लेते हैं। ओके, आपको इसको मल्टीप्लाई करना है, तो आप कैसे करोगे? सबसे पहले कोफिशिएंट को कोफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई, मीन फाइव मल्टीप्लाई थ्री, तो लिख लो फाइव इंटू थ्री, नेक्स्ट x को x के साथ मल्टीप्लाई, तो यहाँ x की पावर वन है, वहाँ पर भी x की पावर वन नहीं है। अब y को y के साथ मल्टीप्लाई, तो y इंटू वाई, यहाँ पे कितनी पावर है टू, वाई स्क्वायर, और लास्ट हमारा यहाँ पे सिर्फ z ही है तो हम z लिख लेंगे। अब कर दो multiply, five three are fifteen, x into x, power दोनों की वन वन है तो वो आ जाएगा एक्स स्क्वायर, और y हमारा कितना आ जाएगा, यहाँ टू है यहाँ वन है, टू प्लस वन थ्री, और ये z एज इट इज, तो इनको मल्टीप्लाई करके हमारा ये रिजल्ट आया। तो आपको पता चल गया एक monomial को दूसरे monomial के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। अब अगर आपके पास टू से ज़्यादा monomial हो, जैसे थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, तब आप कैसे मल्टीप्लाई करोगे? सेम प्रोसीजर, सब सेम करना है, करके देखते हैं एक एग्जाम्पल। जैसे आपको मल्टीप्लाई करना है थ्री एक्स स्क्वेयर, इसको मल्टीप्लाई करना है आपको four x y into two x square y इसके साथ। ओके, तो क्या करोगे आप, आपको मैं बता चुकी हूँ जो कोफिशिएंट है उनको आप एक साथ लिख लोगे, that is three into four into two, ये आपने एक साथ ब्रैकेट में लिख लिया। अब सेम वेरिएबल, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स की एक्स की पावर वन और यहाँ पे एक्स की पावर टू लिख लिया। नेक्स्ट अब y वाली टर्म, यहाँ पे तो y वाली टर्म है ही नहीं है, यहाँ पे दी हुई है तो y इंटू यहाँ पे भी दी हुई है y। अब आपके पास ब्रैकेट्स बन गई हैं, जस्ट मल्टीप्लाई करना है तो मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाएगा four three are twelve, twelve two are twenty four, x की यहाँ पे two plus two four, four plus one five power आ जाएगी। कैसे पावर आई, यहाँ पे इसकी पावर टू थी, यहाँ टू थी, ये वन थी, तीनों को कर दिया प्लस, तो आ गया two plus one three, three plus two five. Okay, और y यहाँ पे हमारा कितना आ गया one plus one that is two. तो ये आपको अगर थ्री टर्म्स दी हो monomial की, सॉरी थ्री मोनोमल्स आपको दिए हुए हो, तो उसको मल्टीप्लाई कैसे करना है इस वे में कि कोफिशिएंट अलग बना लो, देन सेम सेम वेरिएबल्स को अलग अलग ब्रैकेट में एक साथ कर लो, तो आपका रिजल्ट आपके सामने है। या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि पहले इन दोनों टर्म को मल्टीप्लाई कर लो, जैसे टू monomial को मैंने आपको मल्टीप्लाई करना बताया, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो तो आपके पास एक रिजल्ट आ जाएगा। आफ्टर दैट जो आपके पास आंसर आएगा उसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर लो। उस वे में भी मैं आपको एक एग्जाम्पल करके दिखाती हूँ। जैसे आपको एक दिया हो two x y into X square y into three x z square, आपको इसको मल्टीप्लाई करना है। तो जैसे मैंने बताया कि किस वे में कर सकते हो, जैसे पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के लिए पहले कोफिशिएंट लिख लो इन दोनों के, टू इंटू वन, यहाँ पे x into x square, x into x square and y into y, y into y, और ये वाली टर्म साथ में अलग लिख लो, ठीक है। अब सबसे पहले इनको मल्टीप्लाई कर लो, टू वन आर टू, एक्स की पावर यहाँ टू है, यहाँ वन है, तो ये प्लस होके आ गई three, and y one plus one two. अब ये वाली टर्म को हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे। अब अगेन आपके पास टू टर्म हो गई, कर दो मल्टीप्लाई कोफिशिएंट को कोफिशिएंट के साथ, two into three, two into three x cube into x y square into z square, z square अलग लिखेंगे, ये दोनों अलग अलग वेरिएबल है तो अलग अलग लिखेंगे। तो ये आ जाएगा three to are six, x की power three plus one four, y square and z square, ये आपका आ गया रिजल्ट। तो, तो यहाँ आपने सीख लिया कि एक monomial को monomial के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि एक monomial को बाइनोमियल और ट्राइनोमियल के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। So thank you, bye.
I hope बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Please like and subscribe my channel.